नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अरुणिमा द्विवेदी। Bigg Boss 14 में कंटेस्टेंट्स घर के अंदर जिसना जितना बवाल मचा रहे हैं, उतना ही ज़्यादा बवाल घर के बाहर भी मच रहा है। जिस तरह से घर के अंदर लड़ाइयाँ और जिस तरह से घर के अंदर कंट्रोवर्सीज हो रही हैं, उतना ही ज़्यादा गर्माहट इस समय घर के बाहर भी है। यहाँ पे बात करते हैं Nikki Tamboli और Jaan Kumar Sanu के बीच की रिलेशनशिप की। दरअसल जितनी गहरी दोस्ती शो की शुरुआत में इन दोनों कंटेस्टेंट्स ने दिखाई थी, अब उतने ही ज़्यादा जानी दुश्मन बन गए हैं ये दोनों घर के अंदर रहते हुए एक दूसरे के। निक्की और जान के बीच की कंट्रोवर्सी अब Jaan Kumar Sanu की मां को भी अफेक्ट करने लगी है और जिस तरह से Nikki Tamboli ने जान के ऊपर एक्यूजेशंस लगाए थे, उसका असर कहीं ना कहीं बी टाउन में और Television इंडस्ट्री में भी पड़ता हुआ नजर आ रहा है। हाल ही में Jaan Kumar Sanu की मां ने एक इंटरव्यू दिया जिसमें उन्होंने ये कहा है कि Nikki Tamboli जिस तरह से जान को घर के अंदर यूज करती आई हैं और अब उन्हें टारगेट कर रही हैं, ये ना सिर्फ उनकी बदतमीजी दिखा रहा है बल्कि ये भी दिख रहा है कि वो किस तरीके के कल्चर में पली बड़ी हैं। जी हाँ, Nikki Tamboli के कल्चर, एजुकेशन और उनके बिहेवियर तक पे सवाल उठाया Jaan Kumar Sanu की मां ने और ये भी कहा है कि अब तक जब तक निक्की को जान की ज़रूरत थी तब तक वो उन्हें बखूबी इस्तेमाल करती हुई नजर आई, लेकिन अब जब उन्हें ऐसा लगता है कि अपने आप शो को जीत सकती हैं तो उन्होंने जान को किनारे कर दिया। और जान का ये संस्कार नहीं है Jaan Kumar Sanu के कि वो किसी लड़की के बारे में कुछ भी गलत कहे, फिर भी उसके ऊपर उल्टे सीधे इल्ज़ाम लगाए जा रहे हैं। दरअसल पूरा माजरा ये है कि Bigg Boss 14 के घर में जब टास्क हो रहे थे, कैप्टनसी टास्क हो रहे थे, उस दौरान Nikki Tamboli और जान के बीच में कुछ कहा सुनी हो गई, जिसके बाद Nikki Tamboli ने ये कहना शुरू किया कि Jaan Kumar Sanu उनकी प्रिवेसी की रिस्पेक्ट नहीं करते हैं, वो बिना पूछे उन्हें किस कर लेते हैं, बिना पूछे उनका हाथ पकड़ लेते हैं और इस तरीके की कई बातें Nikki Tamboli करती हुई नजर आई अपने को कंटेस्टेंट्स के साथ, जिसका असर अब घर के बाहर की दुनिया पर भी पड़ने लगा है। वहीं Jaan Kumar Sanu के माँ-बाप भी इसको लेकर के काफ़ी ज़्यादा डिस्ट्रेस और अपसेट नजर आ रहे हैं। तो वहीं दूसरी तरफ Television इंडस्ट्री के भी कुछ सेलेब्स ऐसे हैं जिन्होंने इस एक पूरे वाक्य को लेकर के Nikki Tamboli के ऊपर निशाना साधा है और वहीं दूसरी तरफ ये भी कहा है कि अगर Nikki Tamboli को जान बिल्कुल भी पसंद नहीं है तो अब तक जितने भी एपिसोड्स आए हैं उसमें वो ज़बरदस्ती जाकर के जान से दोस्ती करने की कोशिश क्यों करती हैं। तो फिलहाल तो Bigg Boss 14 में जितनी गर्माहट चल रही है, Bigg Boss 14 के घर में जितनी कंट्रोवर्सीज चल रही हैं, वो कहीं ना कहीं उन सभी दोस्ती की परिभाषाओं को टेस्ट करती नजर आ रही हैं जो अब तक बिग बॉस के घर में दिखाई जा रही थी। जिस तरह से कंटेस्टेंट्स एक दूसरे के दोस्त होने के दावे करते थे, जिस तरह से कंटेस्टेंट्स एक दूसरे के लिए खड़े होने के दावे करते थे, वो कहीं ना कहीं अ, सवालिया निशान उन दोस्ती के ऊपर लगते हुए नजर आ रहे हैं। और बिग बॉस के घर की गर्माहट लगातार बढ़ रही है, तो आने वाले एपिसोड्स में व्यूअर्स के लिए काफ़ी ज़्यादा गर्म माहौल रहने वाला है, काफ़ी ज़्यादा गॉसिप मिलने वाली है आप लोग को।